चलिए कहानी को शुरू करते हैं और आज की क्लास में हम लोग एमसीक्यूज देखने वाले हैं Networking और एसक्यूएल के अंदर से। ये दोनों ही पोर्शन आपके IP और CS के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं cuet के अंदर के एमसीक्यूज।
सो बात आती है यहाँ पर computer network. It is a collection of hardware components and computers. हमने क्वेश्चन मार्क यहाँ पर लगा दिया। It is interconnected by communication channels. It allow shares और रिसोर्सेज एंड इंफॉर्मेशन। जी हाँ, देखते ही हमें पता चल गया होगा कि हम सबके बारे में खैर बात यहाँ पर कर रहे हैं। What is firewall? देखिए फायरवॉल की जब भी बात आती है ना, तो यानी कि सिक्योरिटी से रिलेटेड चीज़ों के बारे में बात है जो आती है। तो जब भी क्वेश्चन के अंदर फायरवॉल से रिलेटेड चीज़ हो तो हमें कुछ ऑथराइज अनऑथराइज एक्सेस के बारे में, सिक्योरिटी रिलेटेड चीज़ों के बारे में बोला गया होगा। Physical boundary of a network, an operating system of computer network, a system design to prevent unauthorised access. बिल्कुल मेरी निगाहें, मेरी नज़रें जो हैं सिर्फ इसी को ढूंढ रही थी। तो अनऑथराइज एक्सेस, फायरवॉल, जैसे बच्चों को समझाते हैं आग की दीवारें, तो मैं घर में हूँ, ठीक है, और आपके घर की दीवारों को आग लग गई है, मतलब ऐसे एग्जाम्पल दे के बता रहे हैं। तो अब तुम ना तो घर से बाहर जा सकते हो, ना बाहर वाला घर के अंदर आ सकता है, है ना। तो ये पेपर में लिखने वाली चीज़ें नहीं होती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं अपने फंडाज के थ्रू खुद को समझाना। तो वो वही चीज़ है कि फायरवॉल, आग के दीवारें, ठीक है। तो यानी कि सिस्टम के अंदर कोई भी अनऑथराइज एक्सेस है जो एंट्री ना ले पाए। What is the use of bridge in the network? तो ब्रिज के बारे में अगर हम बात करेंगे तो अगर इस डिवाइस की बात करेंगे तो ये जो दो सिमिलर नेटवर्क्स होते हैं उनको आपस में कनेक्ट करने का काम है जो करता है। तो हम टू कनेक्ट लैन यहाँ पर लिख देंगे तो सही रहेगा। आगे हम लोग चलेंगे, ईच IP पैकेट मस्ट कंटेन। तो IP पैकेट की अगर हम बात करते हैं तो देखिए uh, मुझे कहाँ से कोई चीज़ कहाँ भेजनी है, तो यानी कि मेरे सोर्स और डेस्टिनेशन दोनों के बारे में चीज़ें हैं जो बिल्कुल पता होनी चाहिए कि अगर मैं पैकेट्स की बात कर रही हूँ तो कौन सा पैकेट किस रूट से किधर को जाएगा, तो कहाँ से आया है, कहाँ से आया है, कहाँ को जाएगा। तो ये बात IP पैकेट के ऊपर है जो होती है। कहता है कि which of these is not a communication channel. तो जब चैनल की बात हो रही है तो हमारे पास सैटेलाइट आ रहा है, माइक्रोवेव आ रहा है, रेडियो वेव आ रहा है। हम वाईफाई के बारे में यहाँ पर चैनल के अंदर बात नहीं करते हैं। मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, इसकी खैर फुल फॉर्म आपको पता चल ही गई। uh, अरे वाह, इसकी भी फुल फॉर्म मैंने लगा दी। तो it is हमारा जो हो गया which of the following is the smallest. तो सबसे छोटे की बात करेंगे तो पैन की बात करेंगे, तो सबसे बड़े की बात करेंगे तो वैन की बात करेंगे, ठीक है। सो हमारा personal area network, wide area network. बात करेंगे अगर आगे चल कर के हम लोग यहाँ पर which transmission media is capable of having a
Much higher bandwidth. Data capacity की बात हो रही है ज़्यादा, तो हम लोग यहाँ पर जो है आंसर बिल्कुल ढूंढ रहे हैं, नज़रें निगाहें ऑप्टिकल फाइबर की तरफ है जो बढ़ रही हैं, तो फाइबर ऑप्टिकल हमारे यहाँ पर जो है बेस्ट आंसर होगा, क्योंकि ये सबसे महंगी भी है, सबसे फास्टेस्ट भी है, डेटा क्वालिटी भी है जो सबसे अच्छी है, हाई है। Which type of transmission media is the least expensive? Okay, तो लीस्ट एक्सपेंसिव की जब हम बात करते हैं तो हम लोग ट्विस्टेड पेयर केबल की बात कर रहे होते हैं, है ना, ठीक है। देखिए, अगर आपको डीप में इन सबकी जो हिस्ट्री चीज़ें हैं जो जाननी है, क्योंकि प्रोग्रामिंग के अंदर तो चीज़ें आपको एक्सप्लेन की जा सकती हैं कि ड्राई रन करके कि ऐसे वैल्यू आती है या ऐसे नहीं है, तो ये सारे टॉपिक्स तो आपको एक बार पहले पढ़े हुए होने चाहिए, तो वो चीज़ें आप मेरे Networking वाले चैप्टर्स के अंदर से कर रहे होंगे। एंड यहाँ पर देखो छोटू छोटू से हैं, मतलब आप कह लो कि भाई जो है लाल रंग का जो फल होता है उसका नाम क्या है, तो नीचे आपको जो है संतरा एप्पल बता रखा है, तो उस वही है चीज़ की वैसे ही आपको आंसर करने हैं, ठीक है। तो लीस्ट एक्सपेंसिव की बात हो रही है तो ट्विस्टेड पेयर केबल की बात हो रही है। A device that forwards a data packet from one network to another that is called, एक जो है नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क पर, तो अगर हम भेज रहे होते हैं तो हम रूट डिसाइड करके भेज रहे होते हैं, तो राउटर हमारा आंसर होगा। राउटर को मैं बच्चों को इस तरीके से समझाती हूँ कि रूट डिसाइड करने वाला, जैसे कि अगर तुमने अमेज़न से कुछ ऑर्डर किया है, है ना, मान लीजिए तुम्हारी तरह बहुत सारे लोगों ने और भी ऑर्डर किया है, तो अब जो डिलीवरी बॉय है ना उसका यहाँ पर जिम्मेदारी हो गई कि आपके घर तक उस चीज़ को जल्दी से जल्दी और कम समय में अम, कैसे सेफली है जो पहुंचा पाएँ, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पर राउटर की है, तो वो रूट डिसाइड कर रहा है कि यूँ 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 चले जाओ ऐसे ऐसे करके, तो आ, मतलब कि आ, यह कहाँ पर ट्रैफिक है जो बेसिकली कम होगा, तो रूट डिसाइड करने वाला हमारा राउटर हो गया। तो अब आपको इस प्रश्न का आंसर है जो यहाँ पर वीडियो को पोज करना है और अपनी कॉपी में लिखना है, आ, या फिर अपने मन में सोचना है कि आपको पता है कि नहीं पता है, गाइडेड मीडिया और अनगाइडेड। गाइडेड में आपकी मदद कर देती हूँ, तारों की बात हो रही है। अनगाइडेड में हम बिना तार, जिसको हम वायरलेस मीडियम बोल देते हैं। तो I hope आप आ चुके होंगे पॉज करने के बाद में। तो गाइडेड के अंदर हम अपनी तीनों तारों के बारे में बात कर रहे होते हैं, फाइबर ऑप्टिकल के बारे में, ट्विस्टेड पेयर केबल के बारे में, कोएक्साइल के बारे में, या कोएक्सियल भी बोल सकते हो, है ना। अनगाइडेड के बारे में हम लोग रेडियो वेव, माइक्रोवेव, सैटेलाइट के बारे में बात कर रहे होते हैं, इंफ्रारेड के बारे में भी बात कर रहे होते हैं। अभी यहाँ पर फिर से पॉज करिए, इस क्वेश्चन का आंसर गेस करिए। Name the protocol that is use to transfer file from one computer to another. तो इसमें आप सोचो, विचारो और उसके बाद में अपना आंसर है जो करिए। तो बिल्कुल हमारे पास में हम फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ कहीं फाइल ट्रांसफ़र के बारे में है जो लिखा हुआ है। बात करेंगे अगली बार फिर से, ये वन लाइनर है कि आपको जस्ट गेस करना है। देखिए अपने दिमाग को जितना ज़्यादा घुमाने की कोशिश करेंगे ना, उतनी चीज़ें हैं जो गेस मतलब गेट करते जाएंगे। तो बात आती है name the transmission media best suitable for connecting to desert area. देखिए डेजर्ट एरिया की बात हो रही है तो हम यहाँ पर माइक्रोवेव को आंसर है जो करके चलेंगे। जब भी आपके सामने ऐसा कोई प्रश्न आता है जिसमें आ, आपके सामने चीज़ें लिखी हों कि हिली एरिया, हिली एरिया, अगर डेजर्ट एरिया के अलावा आपके पास हिली एरिया की बात है तो मोस्ट सुइटेबल अगर आपसे पूछा है तो उस टाइम पर आप रेडियो वेव को आंसर है जो कर रहे होंगे। क्योंकि अगर हम एक एग्जाम्पल लें पहाड़ों का, तो पहाड़, ऐसे पहाड़ हैं तो हमारी कार अगर यहाँ चल रही है तो भी गाना चल रहा है, यहाँ चल रही है तो भी गाना वही चल रहा है, यहाँ पर तो भी, तो यहाँ पर बेस्ट सुइटेबल रहने वाला है क्या, रेडियो वेव। क्योंकि रेडियो वेव हमारी कुछ इस तरीके से है, ओमनी डायरेक्शनल कह सकते हो। तो इस के नीचे, इसकी रेंज के नीचे जितने घर हैं उन घर के अंदर भी बाहर भी गाड़ियों के अंदर एफएम इसका एक बेस्ट एग्जांपल ले सकते हो, है ना। तो अगर हम एफएम इसका बेस्ट एग्जांपल लें तो मेरे को क्या है कि हर जगह उसकी रेंज है जो स्पेसिफिकली आ रही है, है ना। तो ये एक बेस्ट एग्जाम्पल हो गया किसका, रेडियो वेव का। तो वो पहाड़ों में थोड़ा ज़्यादा सुइटेबल कह सकते हो। और अगर हम डेजर्ट एरिया, डेजर्ट एरिया की बात करेंगे तो ठीक है, आप माइक्रोवेव के अलावा रेडियो वेव भी है जो चूज़ कर सकते हो। तो ये क्वेश्चंस आपके केस स्टडी के अंदर हैं जो बेसिकली क्लास ट्वेल्थ को पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर आंसर है जो चूज़ किया माइक्रोवेव, है ना। आ, देखो ऑप्शन देख करके भी चीज़ें हैं जो बहुत सारी हैं जो हम डिसाइड कर रहे होते हैं। यहाँ पर एक केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन की कहानी बताई है कि Sunil has purchased a new smart TV and wants to cast a video from his mobile to his, uh, new smartphone. Uh, कहता है कि identify the type of network, uh, he is using and explain it. Okay, तो आपको टाइप ऑफ नेटवर्क, देखिए टाइप ऑफ नेटवर्क के अंदर आपके पास स्पैन आ गया, आपके पास लैन आ गया, मैन आ गया, वैन आ गया, ठीक है। तो टाइप ऑफ नेटवर्क, अब वो बंदा क्या कर रहा है, उसने नया टीवी खरीदा, बस वो क्या कर रहा है कि, uh, wants to cast a video, इसके मोबाइल, उस देखो उसका मोबाइल, उसका, uh, जो है टीवी, ठीक है, खुद का, खुद का, खुद का, यानी कि पर्सनल हो गया। तो टाइप ऑफ नेटवर्क की बात होगी तो हम पर्सनल एरिया नेटवर्क की बात कर रहे हैं, मेरा फ़ोन, मेरा नेटवर्क, है ना, तो मेरा, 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 तो कितना क्या होगा यहाँ पर, पर्सनल एरिया होगा। तो जहाँ से भी लिखा होगा उसको आप ढूंढ लेंगे। खैर हमारा ए आंसर हो गया। IPR intellectual property right. SIM, SIM के लिए, um, सब्सक्राइबर्स आइडेंटिटी मॉड्यूल, हाँ सही है। ओके, तो सीक्वल के बारे में आगे बात करेंगे। तो सीक्वल के अंदर चलते हैं तो कहता है कि a connectivity package such as dash must be imported before writing database connectivity Python code. तो देखिए, आ, इसके लिए ना मैं आपको जो है अपना लेक्चर बता दूंगी, अदरवाइज आप यूट्यूब पर जाओगे, आप ऐसा लिखोगे Python connectivity for class twelfth by Lovejeet Arora, तो आपको जो है एक ही शॉर्ट है जो मैंने उसके अंदर डाल रखा है। तो मेरे को नहीं लगता कि, अ, उस लेक्चर के अलावा मुझे कोई और लेक्चर बनाना चाहिए, because that's the best part, ठीक है। तो जब आप एक बेस्ट शूट कर लेते हो तो आप सेटिस्फाइड होते हो कि दूरे, दूसरे की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए मैंने उसको लास्ट ईयर शूट किया था और आपका सिलेबस भी चेंज नहीं है, एज इट इज़ है, तो आप इसको वॉच है जो ज़रूर कर लेना। तो connectivity package such as, uh, dash, तो देखिए आप my S Q L dot connector की बात कर रहे होते हैं, किसकी, कनेक्टर की। अब हमने दो जगह इसको लिखा है, तो आप ढूंढिए और इसके अंदर से आपको खैर चूज़ करना होगा आंसर। तो मैं इसमें बी ऑप्शन को चूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैं आंसर इसको कर चुकी हूँ। ऐसा क्यों कर चुकी हूँ? क्योंकि इसमें स्मॉल के अंदर लिखा हुआ है माई एसक्यूएल डॉट कनेक्टर। बात करते हैं अगले चीज़ की, कहता है कि SQL keyword is use to specify the table. देखिए टेबल स्पेसिफिकेशन की बात हो रही है तो आप बात किसके बारे में कर रहे हैं? तो टेबल स्पेसिफिकेशन जब आपको बतानी होती है तो आप फ्रॉम का खैर यूज़ कर रहे होते हैं। किसका यूज़? फ्रॉम का यूज़ कर रहे होते हैं, है ना। तो टेबल स्पेसिफिकेशन के लिए हम फ्रॉम, तो आपको पता है कि आप स्मॉल में लिखो कैपिटल में लिखो आ, तो आपका जो है सेम ही होगा। तो हमारा आंसर जो होगा वो ए ऑप्शन के साथ में होगा। To remove duplicate rows from the result of a query specify the SQL qualifier. तो देखिए अगर हमें डुप्लीकेट एंट्रीज को रिमूव करना है तो हमने बहुत अच्छे तरीके से आपको बता रखा है कि हम डिस्टिंक्ट का यूज़ कर रहे होंगे, इसलिए हम डी ऑप्शन को यहाँ पर चूज़ कर रहे होंगे। To obtain the to obtain all columns use dash instead of listing all the column names in the select list. ठीक है, तो अगर हमें सारे के सारे कॉलम, ऑल कॉलम्स की बात हो रही है तो हम यहाँ पर एस्ट्रिक का यूज़ कर रहे होते हैं, तो एस्ट्रिक हमारा ऑप्शन ए के साथ में uh, चल रहा होगा। ट्रू और फॉल्स के अंदर आप मुझे आंसर करोगे। Row count is read only attribute. देखिए ये कनेक्टिविटी के अंदर होता है। आ, मुझे ऐसा क्यों प्रतीत हो रहा है कि हमने ये आ, सवाल कहीं ना कहीं कर रखे हैं एक दो, है ना। तो अगर कॉपी भी हो जाए तो it's okay, क्योंकि इतना सारा मैटर पड़ा हुआ है, सुबह से शाम तक एक ही काम कर रहे हैं। कभी इलेवेंथ की क्लास हो रही है, कभी ट्वेल्थ की क्लास हो रही है, कभी CUET की क्लास हो रही है, कभी आपके लिए क्लास है जो शूट कर रहे हैं। आ, तो मुझे पता नहीं, मैंने शायद आज ही किसी आ, एक बैच के अंदर पढ़ाया होगा, है ना। हाँ, मतलब सुबह से लेके शाम तक अगर हम अब देखते हैं तो अभी I think I don't know कि कौन सी नंबर की क्लास है जो ये हो रही होगी। तो अभी मुझे फिफ्टीन मिनट्स का बीच में गैप मिला, तो I thought कि फ्लो को नहीं तोड़ते हैं क्योंकि आपका पेपर भी है जो पास में आ रहा है। तो जब आप एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं ना तो आपको बिल्कुल आपका मतलब अ, अ, अगर अगर आप एक एक रियली में एक टीचर बनना चाहते हैं तो टीचिंग आपके लिए एक, एक पैसा कमाना वो एक अलग चीज़ हो गई, हम उसको छेड़ ही नहीं रहे हैं। अगर आप इसको सच में अपने एक अंदर पैशन की तरह लेकर के चलते हैं ना तो आपको सच में अब जब बच्चों के पेपर आ रहे होंगे आप ऐसा फील कर रहे होंगे कि आपके पेपर आ रहे हैं, है ना। तो वाकई में एक वो चीज़ है ना, आप, आपको पता नहीं चला। मुझे बहुत देर से प्यास लग रही है, मैंने घर वालों को फ़ोन करके पानी भी नहीं मंगाया है, है ना। तो लेकिन मुझे उस पैसा जो मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे प्यास लग रही है, मेरे पास पानी ख़त्म हो चुका है, लेकिन फिर भी मेरे लिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी जो चीज़ हो जाती है वो ये है कि आप आप मेरे से बहुत जो लोग हैं वो बहुत बड़े भी होंगे एज के अंदर, है ना, वो भी जो है बैठे होंगे यहाँ पर। आ, तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो आपकी आ जाती है। तो आपके लिए सारी चीज़ें बहुत अलग हो जाती हैं, बैक में पड़ जाती हैं जब आप इस रिस्पॉन्सिबिलिटी पर आते हो। क्योंकि मुझे लगता है कि सौभाग्य वाले ना कुछ ही प्रोफेशन है यहाँ पर, जैसे कि एक डॉक्टर हो गया, है ना, जिसमें से हम मैं अपने आप को लकी मानती हूँ टीचर के तौर पर।
क्योंकि आपकी ज़िंदगी से बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी है जो जुड़ जाती है। आप अगर किसी के साथ कमिटमेंट करते हो, पहली बात करो ही मत अगर नहीं पूरा कर सकते, अगर कर रहे हो तो उसमें बहुत ही क्लियर रहो, ठीक है, और क्लियर रहो और उस चीज़ को पूरा करने के लिए अपनी जी जान है जो यहाँ पर लगा दो, तो शायद वही जी जान है जो मैं भी यहाँ पर लगा रही हूँ। और खैर मुझे घड़ी की सुइयाँ ये बता रही हैं कि आठ बज के तीस मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर हम ज़्यादा टाइम है जो नहीं दे सकते। खैर आप इसका ट्रू और फॉल्स में मुझे आंसर है जो कर रहे होंगे और मुझे ज़रूर डाल करके बताएंगे आंसर की क्या है। तो मैं इकतीस नहीं होने देना चाहती हूँ, उससे पहले मैं अपनी क्लास में जाना चाहती हूँ। एंड ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम्स के लिए और आपका जो है सिलेक्शन बिल्कुल होगा एंड, uh, ऐसी हमारी भी दुआ है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली क्लास के अंदर। Thank you so much, bye bye, God bless you. हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, बाय।